Hi friends, PK studio Kota में एक बार फिर से आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आज मेरे पास है निकॉन का D3400 camera. Friends, इस कैमरे में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इस कैमरे में जो फोटो शूट करते हैं ब्लूटूथ के जरिए आप मोबाइल में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इस टॉपिक पे आज हम बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैं आ गया हूं कैमरे की डिस्प्ले पे। यहां से सबसे पहले आपको यहां से आपका कैमरा ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आप यहां पर जो ये मैसेज देख रहे हैं इसको देख सकते हैं। यहां पर ये भी एक प्रॉब्लम है। इससे आगे बढ़ने के लिए आपको जो यहाँ पर ये किट लेंस दिया हुआ है इसे ओपन करना होता है। ओपन करने के बाद ही ये मैसेज यहाँ से हटता है और बहुत लोग हमें comment में बोल देते हैं कि हमारे ये प्रॉब्लम आ रही है। इसके बाद फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर मेन्यू का बटन प्रेस करना है। जैसे आप मेन्यू के बटन पे जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं सेटअप मेन्यू, यहाँ पर आ जाना है। सेटअप मेन्यू पर जैसे आप आएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं इधर, यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है। जैसे आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको दिख जाएगा connect to smart device, send to smart device और ब्लूटूथ। जो ये ऑप्शंस ब्लैंक आ रहा है, इस ऑप्शन के लिए भी मेरे पास बहुत मैसेज आते हैं, इसकी भी प्रॉब्लम मैंने सॉर्ट आउट कर रखी है। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, इस पर ध्यान नहीं देना है। यहाँ पर आपको कनेक्ट टू स्मार्ट डिवाइस इस पर जाना है और आपको यहाँ पर ओके प्रेस कर देना है। जैसे आप ओके प्रेस करेंगे, आप यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आपको होल्ड हो जाना है। इसके बाद आपको अपना मोबाइल लेना है। मोबाइल में आने के बाद आपको यहाँ से प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, स्नीप ब्रिज। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका लोगो किस तरह का है, इसे आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करके इसे इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन करना है। जैसे आप ओपन करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कनेक्ट टू कैमरा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको ये नीचे ऑप्शंस आ जाता है कि आपको जो ब्लूटूथ है वह अलाउ करना है। यहाँ पर हम ब्लूटूथ को अलाउ कर देंगे। आप यहाँ ऊपर देख सकते हैं ब्लूटूथ का जो ऑप्शन है वह ओपन हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर आप इसमें देखेंगे अपना सीरियल नंबर। यहाँ पर जो D3400 camera अपने पास कनेक्ट करना है उसका सीरियल नंबर आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसे मैं यहाँ से क्लिक कर दूंगा। जैसे मैं यहाँ से क्लिक कर दूंगा, आपके सामने पेयर विद कैमरा यहाँ पर लिखा हुआ आ गया, ये आ जाएगा। और यहाँ पर आप इधर देख सकते हैं, इधर ओके का बटन आपको प्रेस करना है। जैसे आप इधर ओके का बटन प्रेस करेंगे, यहाँ पर आपको ऊपर एक मैसेज मिल जाएगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कनेक्ट टू कैमरा यहाँ पर ये आ चुका है और इसके बाद यहाँ पर ये ओके प्रेस करना है। इसके बाद आपको पेयर करना है। पेयर करने के बाद इसे ओके प्रेस करना है और आप देख सकते हैं यहाँ पर पेयरिंग कंप्लीट हो चुकी है। और यहाँ पर कंप्लीट होने के बाद आप डाउनलोड Picture यहाँ पर जाएंगे। यहाँ पर जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ये थोड़ी ही देर में कनेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कैमरा 3400 है उससे हमने अपना मोबाइल कनेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी इस कैमरे में फ़ोटो हैं इनको देख सकते हैं। मैंने अभी कुछ फ़ोटो लिए थे ये, जैसे आप इसे यहाँ से डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ इस तरह से आपको क्लिक करना है। अगर एक साथ सारे करना चाहते हैं तो सब पे ऐसे क्लिक करना है। अभी मैं आपको ये दो फोटो डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड पर आपको क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर दो फॉर्मेट आते हैं, 2 मेगापिक्सल और एक ओरिजिनल। अगर आप ओरिजिनल में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इसे ओरिजिनल में डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा। और थोड़ा जल्दी डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप 2 मेगापिक्सल में कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको केवल एग्जाम्पल के तौर पे 2 मेगापिक्सल में आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो डाउनलोडिंग Picture 0/2 यहाँ पर आ रही है। जैसे ये दोनों Picture डाउनलोड अपने हो जाएगी तो यहाँ पर ये कंप्लीट हो जाएगा और वह अपनी गैलरी में शो कर देगा। तो हम वेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर जो Picture हमने डाउनलोड की थी वह डाउनलोड हो चुकी है और वह अपने मोबाइल में आ चुकी है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर स्नैप ब्रिज के नाम से एक फोल्डर बन गया है गैलरी में आके, और आप देख सकते हैं ये जो दो फोटो थे हमने डाउनलोड किए थे वह मोबाइल में आ चुके हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप निकॉन के D3400 कैमरे को मोबाइल से कनेक्ट करके photo transfer कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।